दोस्तों, कहते हैं ना कि एक सच्चा कलाकार वो होता है जो अपने दिए गए किरदार में खुद को पूरी तरह से झोंक दे। ऐसा ही कुछ 2018 में आई संजय लीला भंसाली के निर्देशन में बनी फिल्म के दौरान रणवीर सिंह जो कि अलाउद्दीन खिलजी के कैरेक्टर में दिखाए थे, जो चित्तौड़ की रानी पद्मावती की सुंदरता पर फिदा होकर इतने पागल और साइको दिखाए थे कि उन्हें पाने के लिए उसने दुनिया की सबसे बड़ी जंग लड़ी थी। उनके भयानक पागलपन को पर्दे पर देखकर लोगों की रूह तक कांप उठी थी। कई प्रयासों के बाद भी वो उसे पा नहीं सके थे, मगर खिलजी के साथ हुई लड़ाई में रानी पद्मावती के पति राजा रतन सिंह की मौत हो जाने के बाद रानी पद्मावती ने अपने आत्मरक्षा के खातिर खुद को अग्नि को समर्पित होकर जौहर लिया था। आपको बता दें कि रानी पद्मावती के मर जाने के बाद अलाउद्दीन खिलजी पूरी तरह टूटकर राजपाट छोड़कर पागल हो गया था। फिर अलाउद्दीन खिलजी का सबसे बड़ा और ख़ास नज़दीकी कलीग कपूर ने राजगद्दी के लालसा में आकर अलाउद्दीन खिलजी को धीमे धीमे जहर देकर मार दिया। हाँ तो आपको बता दें कि इस अलाउद्दीन खिलजी का कैरेक्टर करने वाले रणवीर सिंह कैरेक्टर में कुछ इस तरह घुस गए थे कि फिल्म की शूटिंग पूरी होने के बाद भी वो रियल लाइफ में तकरीबन तीन महीने तक अलाउद्दीन खिलजी के कैरेक्टर में ही जी रहे थे। यूँ कहो कि वो खुद को सच में अलाउद्दीन खिलजी ही समझ रहे थे। कहते हैं उन्हें साइकोट्रिक डॉक्टर से ट्रीटमेंट भी लेनी पड़ी थी और उन्हें इस कैरेक्टर से बाहर आने में तकरीबन तीन महीने लगे थे। हाँ, पर कैरेक्टर वाले अलाउद्दीन खिलजी तो पद्मावती को पा नहीं सके, मगर कैरेक्टर को पागलपन की हद तक निभाने वाले रणवीर सिंह रियल लाइफ में अपनी पद्मावती कैरेक्टर वाली दीपिका को पा ही लिया।